Hello friends, welcome back to my YouTube channel knowledge 247। Friends, हम बात करेंगे यहाँ पर जो एसएससी का, एसएससी CGL का जो एग्ज़ाम है उसकी प्रिपरेशन जो है हम कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो है आपका हिस्ट्री। तो हिस्ट्री में जो एंशिएंट हिस्ट्री है उसके बारे में जो है सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर। तो जो चैप्टर है फर्स्ट, वो मैंने आपको बताया था, जो इतिहास है, इतिहास के बारे में जो पुरातात्विक स्रोत थे, प्राचीन इतिहास के बारे में जो है हमने पढ़ा था। आज जो हम पढ़ेंगे वो है हमारा हड़प्पा या फिर सिंधु सभ्यता। ठीक है, जो चैप्टर है हमारा वो है हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता या फिर उसको हम सिंधु सभ्यता भी बोलते हैं। तो ये इस चैप्टर से जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बन रहे हैं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं, उसके बारे में जो है आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जो हड़प्पा सभ्यता है, जो हिंदू सिंधु सभ्यता थी, उसका जो काल है वो है आपका 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक। ठीक है, तो जो हड़प्पा सभ्यता थी उसका काल रहा है 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व जो है इसका समय माना जाता है हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। ऑप्शन है यहाँ पर 2800 ईसा पूर्व से 2000 ईसा पूर्व, या 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, 3500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व, या फिर निश्चित नहीं हो सका है। तो जो हड़प्पा सभ्यता थी उसका जो सर्वाधिक मान्यता जो प्राप्त काल था वो था आपका 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। ये जो है बिल्कुल सही जो काल माना जाता है। जो हड़प्पा सभ्यता थी वो जो हड़प्पा सभ्यता थी वो मिस्र तथा मेसोपोटामिया की सभ्यताओं से जो है काफ़ी मिलती जुलती थी। ठीक है, और जो एक मैकडोनाल्ड जो हैं उन्होंने कहा था कि जो हड़प्पा सभ्यता है वो सुमेरियन सभ्यता की बेटी है। ये जो है मैकडोनाल्ड ने कहा था। किसने कहा था ये? ये कहा था मैकडोनाल्ड ने। उन्होंने कहा था कि जो हड़प्पा सभ्यता है वो सुमेरियन सभ्यता की बेटी है। यहाँ पर जो है कुछ सभ्यता जो है मैं आप लिखूंगी यहाँ पर और नदी के नाम भी लिखूंगी। ठीक है, तो उसको आप अच्छे से जो है नोट कर लेना। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए पहली जो सभ्यता है वो है आपकी हड़प्पा सभ्यता। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता।
हड़प्पा सभ्यता जो है किस नदी के जो है किनारे जो है ये इसका विकास हुआ था? तो सिंधु नदी। हड़प्पा सभ्यता का आप लिखेंगे यहाँ पर सिंधु नदी, सिंधु नदी के जो है किनारे जो है इसका उद्गम हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी मेसोपोटामिया की सभ्यता। जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है, मेसोपोटामिया की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, तो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी उसका जो विकास हुआ था वो हुआ था दजला और फरात नदी। यहाँ पर लिखिए दजला और फरात नदी के बीच में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना, क्वेश्चन आ जाता है कि मेसोपोटामिया की सभ्यता का जो विकास हुआ था वो किस नदी के किनारे हुआ था? दजला और फरात नदी। हड़प्पा सभ्यता का जो विकास हुआ था वो हुआ था सिंधु नदी, ठीक है। अगला है हमारा मिस्र की सभ्यता। मिस्र की जो सभ्यता है, मिस्र की सभ्यता, उसका विकास किस नदी के किनारे हुआ था? तो नील नदी। ये आप याद रखना, नील नदी, मिस्र की सभ्यता का नील नदी। लास्ट है हमारी चीन की सभ्यता। चीन की सभ्यता, चीन की जो सभ्यता थी उसका जो विकास हुआ था वो हुआ था हुआंगहो नदी, ठीक है। हुआंगहो नदी के में जो है इस सभ्यता का विकास हुआ था। तो इतनी जो है आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था हमारा वो था, सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? ऑप्शन है यहाँ पर, ऑप्शन देखिए, मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता या फिर ग्रीक की सभ्यता। तो मैंने अभी भी बताया था कि हड़प्पा जो सभ्यता थी, यानी कि हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु सिंधु घाटी जो सभ्यता है वो बोला जाता है। तो जो हड़प्पा सभ्यता थी वो मिस्र तथा मेसोपोटामिया की सभ्यताओं से काफ़ी मिलती जुलती थी। इसमें क्वेश्चन बोल रहा है कि सिंधु घाटी की जो सभ्यता है वो निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थे, नहीं थी। तो मिस्र की, मेसोपोटामिया की, चीन की या फिर ग्रीक की सभ्यता। तो आंसर है ग्रीक की सभ्यता। ग्रीक की सभ्यता के समकालीन जो है सिंधु घाटी की सभ्यता नहीं थी। बाकी ये तीन तो राइट हैं, ठीक है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसको ही हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला है हमारा क्वेश्चन, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? ऑप्शन है यहाँ पे पंजाब, दिल्ली और जम्मू कश्मीर, राजस्थान, बिहार, बंगाल और उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और बंगाल, या फिर पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी वो कहाँ तक विस्तृत थी, यानी कि कहाँ तक फैली हुई थी? तो वो थी पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। यहाँ तक जो है सिंधु घाटी की सभ्यता जो है वो फैली हुई थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? ऑप्शन है यहाँ पर सुरकोटदा, वड़ा वड़ावली, मांडा या फिर राखीगढ़ी। कहाँ पर जो है सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष जो हैं वो प्राप्त हुए हैं? तो सुरकोटदा, ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट है। सुरकोटदा में जो है सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष जो हैं यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है हमारा, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? सिंधु घाटी जो स्थल कालीबंगा है वो किस प्रदेश में है? एसएससी 1999 और 2002 में क्वेश्चन आया था। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? ऑप्शन देखिए यहाँ पर ऑप्शन है राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो सिंधु घाटी स्थल जो कालीबंगा है, कालीबंगन, वो आपका राजस्थान में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? ऑप्शन है यहाँ पर सेल, सेलखड़ी, कांसा, तांबा या फिर लोहा। तो इनमें से कौन सा ऐसा पदार्थ था जिसका प्रयोग हड़प्पा काल की जो मुद्राएं थीं उनमें किया गया था? तो कांसा, तांबा और लोहा उस टाइम पर ये नहीं थे। सेलखड़ी का जो प्रयोग था वो उस जो है किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें करेक्ट है। ये क्वेश्चन भी एसएससी में आया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? ऑप्शन है यहाँ पर कांस्य युग की, नवपाषाण युग की, पुरापाषाण युग की या फिर लोह युग की। हड़प्पा सभ्यता जो है वो किस युग की थी? तो वो जो है इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कांस्य युग की सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता जो है वो कांस्य युगीन सभ्यता थी। ये भी एसएससी 2001 में क्वेश्चन आया है। अगला देखिए, अगला है सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय जो है वो क्या था? सिंधु घाटी के जो लोग थे उनका मुख्य व्यवसाय जो है वो क्या था? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है यहाँ पर व्यापार या फिर पशुपालन, शिकार या फिर कृषि। जो सिंधु घाटी के लोग थे उनका जो मुख्य व्यवसाय जो था वो क्या था? तो इसका जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, व्यापार। ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें करेक्ट है। व्यापार जो था वो सिंधु घाटी की सभ्यताओं का मुख्य जो है व्यवसाय हुआ करता था। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है हमारा, हड़प्पा सभ्यता के निवासी जो थे वो कैसे थे? ऑप्शन है यहाँ पर ग्रामीण थे, शहरी थे, खानाबदोश थे या फिर जनजातीय थे? ये क्वेश्चन भी कई एक बार एग्जाम में आया है कि हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो कैसे थे, शहरी थे या फिर ग्रामीण थे? तो हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो थे आपके शहरी। ऑप्शन नंबर बी जो है इसमें राइट है, हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? ऑप्शन है यहाँ पर ईंट से, बांस से, पत्थर से या फिर लकड़ी से। जो सिंधु सभ्यता थी वहाँ पर जो घर होते थे वो किस किससे बनाए जाते थे? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। ये आरआरबी गोरखपुर में एसएससी 2001 में भी क्वेश्चन आया है कि सिंधु सभ्यता के घर जो थे वो किससे बनाए जाते थे? वो बनाए जाते थे ईंटों से। जो खुदाई से प्राप्त जो है अवशेष जो मिले थे उसमें ईंटें जो हैं वो पाई गई थी। इससे पता चलता है कि सिंधु सभ्यता के जो घर होते थे वो ईंटों से बनाए जाते थे। ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, अगला है हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ऑप्शन देखिए यहाँ पर, मुद्राएं, कांसे के औजार, कपास या फिर जौ। जो हड़प्पावासी थे वो किस वस्तु के उत्पादन में जो है सर्वप्रथम थे? मुद्राएं, कांसे के औजार, कपास या फिर जौ। तो वो जो है कपास के उत्पादन में जो है हड़प्पावासी सबसे ज़्यादा जो है सर्वप्रमुख थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इसमें राइट हो जाएगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आया है। John sir John Marshall, R D Banerjee, A Cunningham या दयाराम साहनी। हड़प्पा सभ्यता जो थी, हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक खोजकर्ता जो हैं वो कौन थे? तो वो दयाराम साहनी जो हैं वो हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक खोजकर्ता थे। सन 1921 में जो है सर जॉन मार्शल की अध्यक्षता में जो है दयाराम साहनी जो थे उन्होंने जो है हड़प्पा सभ्यता की खुदाई की थी और जो है इसके खोजकर्ता माने जाते हैं। यानी 1921 में जो है हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है हमारा, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी कि बंदरगाह जो है वो कौन सा था? ऑप्शन देखिए यहाँ पर, ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, रोपड़ या फिर मोहनजोदड़ो। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। तो सिंधु सभ्यता का जो बंदरगाह था वो था आपका लोथल। ऑप्शन नंबर बी जो है करेक्ट हो जाएगा इसमें आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए।
अगला क्वेश्चन है हमारा, पैमाने की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? ऑप्शन है यहाँ पर कालीबंगा, हड़प्पा, चौहूदड़ी या फिर लोथल। कहाँ पर हुई थी ये खोज? ये क्वेश्चन सी डी एस 1998 और एस एस सी 1999 में क्वेश्चन आ चुका है। पैमाने की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? यह खोज जो है लोथल में हुई थी, जो कि लोथल जो है सिंधु सभ्यता का बंदरगाह है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में जो है विभक्त था? ऑप्शन है यहाँ पर शिकारी, पुजारी, किसान और क्षत्रिय, विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, राजा, पुरोहित, सैनिक और शूद्र। तो जो हड़प्पा कालीन समाज था वो किन वर्गों में विभक्त था? वो था आपका विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक। ऑप्शन नंबर बी जो है इसमें राइट हो जाएगा। विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक इन वर्णों में जो है, इन वर्गों में जो है विभक्त था। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो हड़प्पा सभ्यता, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता या इनमें से कोई नहीं। जो सिंधु सभ्यता थी उसका जो है सर्वाधिक उपयुक्त नाम जो है वो क्या है? तो मैंने बताया था कि सिंधु घाटी की सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता या हड़प्पा संस्कृति के नाम से भी बुलाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है राइट है। हड़प्पा सभ्यता जो है सर्वाधिक उपयुक्त नाम था सिंधु घाटी सभ्यता का। अगला है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? ऑप्शन है यहाँ पर उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, वे देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही का सही कथन जो है वो हमें चुनना है इसमें कि जो उस टाइम पे जो लोग होते थे वहाँ पर वो उनका कौन सा चित्रण जो है वो सही है। तो वहाँ उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, ये बात नहीं, गलत है ये। वे देवी और देवता दोनों की पूजा करते थे, यानी कि केवल ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, यानी कि टू ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इसमें ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वे देवी और देवताओं की पूजा करते थे। ये क्वेश्चन यूपीएससी 2013 में क्वेश्चन आ चुका है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? तो जो हड़प्पा सभ्यता है उसकी खोज हुई थी 1935 ईस्वी में, 1942 ईस्वी में, 1901 ईस्वी में या 1921 ईस्वी में। हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी 1921 ईस्वी में, जो दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में आ चुका है। अगला देखिए, अगला है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? उन्हें अश्वमेध की जानकारी थी, गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्हें पशुपति का सम्मान करना आरंभ कर दिया था, या फिर उनकी संस्कृति सामान्य स्थिर नहीं थी। जो हड़प्पा सभ्यता था थी उसके बारे में कौन सी उक्ति सही है, हमें ये बताना है इसमें। तो हड़प्पा सभ्यता की जो है उन्होंने जो है पशुपति का सम्मान करना जो है वो आरंभ कर दिया था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। नाइनटीन का क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एसएससी 1999 में आ चुका है ये। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? उचित समतावादी, दास श्रमिक आधारित, वर्ण आधारित या जाति आधारित? तो हड़प्पा के जो लोग होते थे उनकी जो सामाजिक पद्धति होती थी वो उचित समतावादी होती थी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें राइट है, उचित समतावादी। ये थे आज के हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन। चैप्टर जो था हमारा हड़प्पा या फिर सिंधु घाटी सभ्यता, इसके इस जो चैप्टर है इससे इम्पोर्टेंट जितने भी क्वेश्चन बन रहे थे वो जो है आज इस वीडियो में जो है कवर किए। कुछ क्वेश्चन जो है हम आने वाली वीडियो में जो है डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।